हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको सिकरेट संशाइन ये 2007 की कोरियन मूवे एक्सलोन करने वालो ये मूवी एक मदर की पेंच से रिकावल होने की जर्नी दिखाती है वीडियो से पहले जादा कुछ बोलना गलत होगा इसलिए डारेक्ली स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और रस्ते के साइड में मदर और सन हमें दिखाए गए है इनके जो कार होती है ब्रेकड़ौन हो चुकी होती है मदर ने एक मैकेनिक को कॉल लगया होता है पर इस मैकेनिक को उसने जो लोकेशन बदा ही है ये पता नहीं होती क्योंकि जो mother है इसको भी actual में location पता नहीं है यह हमारी main character है इसका नाम शीने है शीने फिर एक गारवाले को हाथ देती है जो फिर रुख जाता है exact location mechanic को दे देता है अब थोड़ी से देर होने वाली होती है और side में ही एक छोटी स river होती है तो यह mother and son यह दोनों river के पास आकर बेट जाते है mother के दी कितना अच्छा लग रहा है यह sunshine शीने अपने बेटे से कहती है कि father को हमेशा यहाँ आना था son कहता है कि father तो यहाँ नहीं है mother कहती है हम तो यहाँ है हम दोनों हमेशा एक साथ रेने वाले है थोड़ी दिर में mechanic आ जाता है वो गाड़ी fix करता है यह जो mechanic है यह हमारा और एक main character है इसका नाम कीम है कीम शीने से पूछता है कि क्या यह तुम्हारा first time यहाँ आने का वो खेती कि हाँ पर वो अब यही रहने वाली है यह भी उसे पताती है शीने एक piano artist होती है उसे अब piano के लिए classes लेने है इसलिए उसे एक बड़ा hall लगने वाला है वो कहा रहने वाली है यह भी उसे पता नहीं तो rent के लिए भी उसे एक जगा चाहिए किम इसी गाव में रहता है तो उसके contacts है और यह सब उसे दिलवा सकता है इसलिए वो सब जगा कॉल करते है और inquiry करता है जिस गाव में अब वो रहने वाली होती है इसका नाव मिरियांग होता है शीने फिर किम से पुछती है मिरियांग कैसा गाव है किम कहता है कि सिधा सदा गाव है लोग एक दूसरे को जानते है जादा कुछ बड़ा इसमें नहीं है शीने उसका meaning उसे पुछती है पर शीने को already इसका meaning पता होता है वो कहती है कि इसका meaning secret sunshine है किम कहता है कि ये वी सही है ये suit होता है इस गाव को जब थोटे दिन चले जाते है तो शीने किम से मिलने आती है वो किम को कहती है कि तुमने जो भी सब बताया था वैसे सब कुछ सई से हो गया है उसे पियानों के लिए studio भी मिल चुका है और वो अच्छे से रह रही है किम उसे आंदर इन्वाट करता है पर वो अपने बेटे के साथ होती ही तो चली जाती है घर जाते वक्त एक उसे shop दिखती है ये कपड़ों की shop होती है यहां के owner के पास हो आती है ये भी एक lady होती है तो उससे वो बात करने लग जाती है वो केती है यहने बहुत बार तुम्हारा शॉप देखा है इस शॉप में अच्छी तरगे से लाइट नहीं आया पाती मुझे लगता है कि अगर तुमने इस प्लेस को रीडेकोरेट किया तो बहुत सारे कस्टमर यहां आ सकते है तुमारे बिजनेस के लिए बहुत अच्छा हो सकता है औरना कस्टमर डाउन हो जाएंगे यह जो शॉप की लेडी होती है यह उससे कहती है कि मुझे तुमारे बारे में पता है शीने का हस्बन मर चुका है उसे हमेशा मिरियांग में रहना था अब वो यहां नहीं है तो इसलिए अब शीने यहां रहे रही है शीने के हस्बन के बारे में इस शौर की लेडी को पता होता है यह एक छोटा सा गाव है और हर आदमी हर दूसरे आदमी को जानता है शीने का जो कहना होता है ये केकर वो आसे चली जाती है किम को शीने अच्छी लगती है जब भी भी टाइम मिले तो शीने के पास वो आ जाता है उसके बहुत सारे कॉंटेक्ट भी होती है तो अपने फ्रेंड्स को वो कॉल करता है उन्हें कहता है बहुत अच्छी एक पियानो टीचर हमारे टाउन में आई है तो उसे उनके बच्चों को वो पियानो लेसंस ले ऐसा बोल रहा होता है शीने के पास आकर वो एक फ्रेम भी लगाता है इसमें दिया होता है कि शीने एक आवाड विनिंग पियानो टीचर है शीने बुश्ती है कि ये तो गलत है ये क्या कर रहे हो वो कहता है इससे लोग ज़्यादा गन्मिन्स होंगे ये लगा कर वो चला जाता है शीने का बेटा होता है तो नरसरी टाइप स्कूल में हो जाता है वह है एक ही टीचर होता है जो सब को सिखाता है या अगर जो टीचर है वो सब बच्चों को स्कूल होने के बाद घर छोड़ कर देता है शीने भी अपने बेटे के साथ गाड़े में बैटती है और teacher सब को घर चोड़ रहोता है यहाँ वो क्यूज shift हुई है यह सब उस teacher को बताती है उसे यह भी कहती है कि मैं land buy करना चाती हो अब मैं यहाँ permanent रहना चाती हूँ इसलिए मुझे land buy करनी है उसे पता रही होती है कि अगर तुम्हें कुछ अच्छी लायन पता हो तो तुम मुझे बता सकते हो यह teacher road पे गाड़ी थमा देता है इसके जो बेटी होती है यह दुसरे लेड़कियों से fight कर रही होती है यह उसको लेता है और गाड़ी में रखता है इसकी बेटी को वो बहुत डाटता है शीने टीजर की बेटी से बुछती है किस क्लास में तुम हो वो कुछ ही बता दी नहीं टीजर उसे डाटता है और बोलता है या अगर तुमसे कुछ क्वेस्चन पूछा जाए तो उसका आंसर तुमें देना चाहिए नेक सिन में हमें दिखता है कि शीने कुछ मेडिसिन लेने के लिए फार्मसी में आती है या जो फार्मसिस्ट है इसे भी शीने के बारे में सब कुछ पता है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हें एक गिप्ट देना चाहती हो वो एक बाइबल ले थी और उसे दे देती है वो कहती है कि मुझे पता है कि किस बैन में तुम हो पर अगर तुम गौड का रास्ता चुन लोगी तो यह सब बैन तुमारा मिट जाएगा तुम अब जैसे दुखी हो वेसे तुम नहीं रहोगी शीने कहती है कि मैं दुखी वेगरा कुछ भी नहीं हो फिर भी उसे बाइबल दे देती है और शीने वहाँ से चली जाती है जब शीने घर आती है तो उसका बेटा चुप जाता है शीने प्रिटेंड करती है कि उसका बेटा उसे कही भी नहीं मिल रहा तो रोने लग गई है उसका बेटा जब बाहर निकलता है तो उसके पीछे वह भागती है यह बहुत ही स्वीट मूमेंट हमें दिखाए गया है शीने का जो ब्रदर होता है वो फिर उसे मिलने के लिए आता है शीने के बेटा जब सो जाता है तो भी दोनों बात करने लग जाते है ब्रदर कहता है कि उस आदमी के लिए तुम क्यों इतना ग्रिव कर रही हो शीने का जो हस्बंड था किसी दुसरी औरत के साथ उसका चक्कर था इसलिए शीने का ब्रदर उसे कह रहा है कि वो तुम से faithful नहीं था फिर भी तुम उसके लिए मोन कर रही हो कि गलत उसे लग रहा होता है शीने एकसेप्ट करने के लिए रेड़ी नहीं होती शीने के थी है, यह मुझसे और उसके बेटे से बहुत पैयर करता था ऐसा कुछ भी नहीं है नेक सिन में हमें देखता है कि किम शीने और उसके ब्रदर को एक लैंड दिखा रहा होता है यह जो लैंड होती है यह शीने का ब्रदर उसे बाई करकर देने वाला होता है किम फिर शीने और उसके ब्रदर को लेंज के लिए लेकर आता है वो कहता है कि इस land का जो owner है यह बहुत ही बड़ा आत्मी है यह बहुत ही influential है उसे बहुत सारे काम को कर सकता है इसे मिलने के लिए शीने को एक appointment लेने पड़ती है शीने कीम से बुछती है कि इतना influence कुछ matter करता है किम कहता है कि मुझे इतना पता ने पर आत्मी की इससे development हो जाती है शीने उसे कहती है कि तुम जैसे आत्मी को कुछ कहा जाता है उसे स्नॉप बुलाती है स्नॉप का मतलब होता है कि ऐसा आत्मी जो उससे जाधा financial situation उनके अच्छी होती है higher position होती है उनको ही जाधा value देता है उसके नीचे जो होते है उनको value ने देता उसे वो स्नॉप बुला होति है सीड़ा ब्रदर अब यहां से जाने वाला होता है तो तो क्ईम चेड़ने के Elliot की लिए साम यह कहते हैं मुझे तुम्हें आडवाइस देनी है जीख मत करना किम कुछ भी नहीं बोलता वहां से चला जाता है और बी अरे होती है वहां ओर छीख बाते हैं वो सब शीने पर हस रहे होते है जब ये शौप वाली उठती है तो शीनों को देखती है वैसे प्रिटेंड करते है कि एक दूसरे को उन्होंने सुनाई नहीं है आज शीने का सन अपने मदर के बारे में एक ऐसे बोल कर सुनाने वाला था शीने वहाँ जाती है उसे बहुत ही चीर करती है सब लोग फिर शेलिबरेशन करने के लिए होटल में आ जाते है वहाँ टीचर वेगरा भी होता है यह सब एंजॉय कर रहे होते है तो शीने को कॉल आता है जिस आदमी की लाइन थी वो आज आया हुआ है और किम ने शीने को बहुत है वो सबको कहे कर जाती कि उसे लैंड बाइं करने थी उसका ओनर यहां आया है जो टीचर होता है उसे पाहर चोड़ने के लिए आता है शीने उसे पूछती है क्या तुम मुझसे कुछ बात करना चाहते हो टीचर कहता है कि कुछ भी नहीं और शीने फिर वहाँ से चली जाती है, नेक्सिन में हमें ओनर और शिने इन दोनों के मीटिंग दिखाई गई है, इसमें शिने ओनर को पियानो बजा कर दिखा रही होती है, ओनर इससे इंप्रेस्ट हो जाता है, वो कीम को कहता है, तुमारी एज बहुत ही बढ़ चुकी है, उसकी एज 39 हो चुकी हो तो वो सजेस्ट कर रहा होता है, कि वो शिने से शादी कर सकता है, रात में हमें दिखता है कि जो शौप वाली थी, वो अब शिने की साथ फ्रेंड हो चुकी है, और भी शिने के फ्रेंड्स की जो मदर होती है, यह सब मिलकर अब कलब में आ चुके हैं, आज ये पार्टी कर आता है इस call पर कोई भोल ने रहा होता थोड़ी देर बाद ये घर पर भोश्चती है घर पर आने के बाद उसका सन उसे कहीं भी नहीं दिखता ये बहुत ही स्टब हो जाती है वहां फिर उसका फोन रिंग करता है शीने का जो सन होता है वो किन्ने वह चुका होता है और एक कि पर किन्नेपर की डिमांड बहुत ही जादा होती है। किन्नेपर फिर उसे एक स्पोर्ट पर बुलाता है वहां की जड़स्बिन होती है वहां पैसे रखने के लिए बोलता है। तुम तो land buy करने वाली थी तो बहुत सारे पैसे तुम्हारे पास होने चाहिए सीने उसे कहती है कि जो land buy करने वाली थी यह सिर्फ दिखाने के लिए था मैं reach हूँ ऐसा मैं दिखा रही थी मेरे husband की policy से मुझे पैसे तो मेले थे पर यह सब मैंने studio buy करने में खर्च कर दिये मेरे बास ज़्यादा पैसे नहीं है कि never फिर call card देता है next day में हमें दिखता है कि अब सीने ने पुलिस को inform कर दिया है वहा किम भी होता है वो discuss कर रहे होते मिरियांग में ऐसा कैसे हो सकता है एसा तो यह town नहीं था जब सीने घर पर आती है तो teacher की जो बेटी होती है वो अंदर जहाकरी होती है सीने को शक चला जाता है और वो पुलिस को call करकर यह बता देती है next day पुलिस सीने के घर पर आती है उसे एक spot पर लेकर जाते है जहाँ उन्हें एक body मिली होती है यह शीने के sun की body होती है यह देखकर वो test nice हो जाती है पुलिस स्टेशन में हमें शीने दिखती है यह जो murder किया गया था यह teacher नहीं किया होता है teacher को सब पुलिस स्टेशन में लाते है और किम उसकर बहुत ही भड़क जाता है उसे वो मारने के कोशिश करता है सिन में हमें दिखता है कि बहुत सारे ratios आए हुए शीने का जो sun है इसका आज cremation हो रहा है शीने की mother-in-law भी यहाँ होती है और बहुत ही रोने लग जाती है जब भार आती तो देखती है कि शीने रो नहीं रही उसे बहुत ही गुसा आजाता है वो कहती है कि पहले तुमने अपने husband को मार दिया और अब अपने बेटे को भी खा गई शीने की daughter-in-law को सब समालते है उसे लेकर जाते है किम शीने की side लेता है वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम हर्ड हो रही हो पर फिर वे तुम शीने को ऐसा नहीं बोल सकती शीने की mother-in-law कहती है कि तुम कौन हो ये सब बोलने के लिए शीने कहता है कि मैं कोई भी नहीं हूँ फिर भी ये सही है बोलना शीने वही पेट जाती है कि मैं उसके पास आता है तो उसे कहती है कि मैंने उस टीचर को क्यों जाने दिया मुझे वही लग रहा था कि मैं उसे फार दू, जिन्दा काट दू शिने जीते जी मरे हुए आदमी जैसी हो जाती है वो टीवी देखती है तो देखती ही रह जाती है ये एक रोबोट की तरह इमोशन लेस हो जाती है जब वो पियानो क्लास लेती है तो बच्चों के सामने ही रो पड़ती है उसे पेट का दर्ध होने लग जाता है फिर वो मेडिकल पर जाती है मेडिकल पर जो लेडी होती है उसे फिर से कहती है तुम जिस सब से घुजर रही हो इसके लिए God ही तुम्हें help कर सकता है तुम जब God पर believe करोगी तब तुम्हें पता चलेगा यह सब जो हुआ है इसके पीछे एक reason है God बहुत यह great है और सब का खैल रखता है को उसे कह रही होती है शी ने इस पर believe नहीं करती यह medical वाली कहती है कि God सब में बसते है तुम्हें मुझमें इस sunlight में हर जगाए होते है शीने कहती है कि God अगर इतने सही होते है तो हो मेरे बेटे को नहीं लेकर जाते है और यह जो sunlight है इसमें तुम मुझे कही God नहीं दिखाई दे रहा वो believe नहीं कर रही होती और वहाँ से चली जाती है इस medical वाली ने उसे कहा होता है हम सब लोग एक जगा मिलते है वहाँ तुम्हें आना चाहिए शीने वहाँ से चली गई होती है नेक्स दिन शीने को अपने बेटे की death register करनी होती है किम उसके पास जाता है उसे help करने वाला होता है किम उसे मना करती है वो गारी में बेटने ही कोशिश करता है तो उसे हकल देती है शीने जब एक death register करनी के लिए जाती है तो वहाँ आपना control lose कर देती है बहुत ही वहाँ रोने लग जाती है उसके chest में भी दर्थ होने लग गया होता है शीने ने किम को आने में मना किया था फिर भी किम वहाँ आ चुका है वो उसे सहारा देता है यह जब fresh हवा लेने के लिए आगे street में जाते है तब शीने को एक place दिखता है जहाँ सब लोग prayer कर रहे होते है मेडिकल वाले ने उसे कहा था तो अब यहाँ जाना चाती है जब वे अंदर जाती है तब सब लोग prayer करते हैं गाना काते है यह सब वो जब सुनती है तब foot foot कर रोने लग जाती है शीने अब God पर बिलिव करने लग चुकी है जो सब बिलिव और सोते है इनके साथ वो बेटी हुए होती है इसमें मेडिकल वाली भी होती है वो इन सब से कहती है कि मुझे और एक चांस मिला है मुझे कभी पता नहीं था कि हम फिर से किसे जी सकते है मुझे अब इस सब का मिनिंग पता जुल चुका है वो कहती है जब मैं मेडिकल वाले से मिली तो मुझे सब कुछ गलत लग रहा था मुझे बिलिव नहीं हो पा रहा था इस सब जगा गौड बसता है पर यह सब सही है उसका सन गौड के पास है इसके पीछे कुछ रिजन है यह भी हो एक्सेप्ट करती है यहां किम भी आता है उसके पास बाइबल होती है शीने के साथ उसे रहना होता है इसलिए वो कुछ भी कर सकता है नेक सिन में में दिखता है चर्ज में प्रेयर हो रही होती है इसके बाहर किम वालेंटियर करता है शीने के साथ वो रह सके इसलिए यह सब वो करता है सीने उसके पास आती है सीने उससे कहती है क्या तुम ये सिर्फ मेरे लिए तो नहीं कर रहे हो न उससे कहती है कि तुम स्वेर करो कि तुम actual में God में believe करते हो किम भी स्वेर करता है और ये दोनों फिर हमें prayer में दिखाए गए है शिने जो है अब अपने दुसरे फ्रेंड के साथ लंच करें Bible का importance इन सब को भी बताती है नेक सेन में bus stand के बाहर हमें कीम दीखता है वो prayer कर रहा होता है उसके friends वो आते हैं उसे अपने पास बुलाते है उसे चिटा थे हैं, कि एक लड़की के लिए तुम यह सब कर रहे हो किम कहता है कि ओसे कुछ भी नहीं है पर एक्चल में यह सब वो शीने के लिए करता है श्रीट में ओसे अबास होता है कि उसका बेटा खर पर है शिने को बच्चों के आसपास रहना अच्छा लगता है इसलिए स्कूल में जाने वाले जो सब छोटे बच्चे हैं इन सब को स्कूल में अपने गाड़ी में छोटका जाती है एक स्टीट में हो देखती है तो टीचर की चो बेटी होती है हो मार खारी होती है ये कुछ ट्रबल में होती है इसे कि एक लड़का मार रहोता है शीने ये देखती है पर अब इसे इग्नोर करते थी है शीने का आज बड़्डे होता है अपने फ्रेंड्स से मिलने हो जाती है अपने फ्रेंड्स के लिए फिरो एक अनॉस्मेंट करती है वो केती है जिसने मेरे सन को मारा है उसे मुझे अब फर्ग्यू करना है गौर्ण ने हमें बताया है कि हमें फर्ग्यूने इस करना चाहिए इसलिए मैं उसे माफ कर देने वाली हूँ उसे माफ करने के लिए उसे मिलने जाने वाली होती है जब उसे माफ करने वाली होती है और मिलने जाने वाली होती है किम भी वह होता है किम उसे कहता है उसे माफ करने के लिए तुम्हें उसे देखना है चाहिए इसा कुछ भी ज़रूर नहीं है पर शीने उसकी मानती नहीं किम शीने और उसकी दो फ्रेंड्स होती है इन सब को लेकर टीचर से मिलने के ले जाते है वो टीचर से मिलती है और कहती है कि अब मैंने गौड का वेचूस कर लिया है मुझे फर्गियूनेस करने चाहिए तो इसलिए मैं अब तुम्हें फर्गियू कर रही हूँ टीचर कहता है कि जब मैं प्रिजन में आया तब मुझे भी गौड मिल चुका है मैं भी एक दिन बहुत रोया और उसके बाद गौड ने मुझे माफ कर दिया है वो शीने से कहता है कि मैं बहुत ही खोश हूँ कि तुम्हें भी ये रास्ता मिल चुका है मैं हर रोज तुम्हारी लिए प्रे करता हूँ टीचर बहुत ही प्रिस्फूल लगता है शीने जब ये सब सुनती है तो वो डिस्टब हो जाती है वो जब बाहर आती है तो उसे चक्कर आती हो और गिर जाती है शीने फिर हमें होस्पिटल में दिखाई कई है किम होस्पिटल के बाहर ही होता है उसकी मदर को उसे कॉल आता है उसकी मदर उसके लिए केर करती है इसके लिए उसे हमेशा कॉल करती है क्यम उसे कहता है कि मेरे तुम चिंता मत करो, मैं सही हूँ वो कैसे रहरा है, उसका हाल चाल, यह सब उसकी मदर हमेशा उससे पूछती रहती है चर्च के सब लोग जब सीने से मिलने आते है किम उसे कहता है कि डॉक्टर का ऐसा मानना है कि उसे psychological कुछ जटकाया था इसकी वज़े से वो गिर चुकी थी हॉस्पिटल में शीने के forehead पर किम किस करता है शीने जब ठीक हो जाती है चर्च में आने की कोशिश करती है चर्च में आने के बाद वो जो bench होता है उस पर ठोकने लग जाती है जब रात होती है तो चर्च के उसके सब फ्रेंड्स उसे console करने के लिए आते है वो सब उसके लिए prayer कर रहे होते है शीने यहाँ सब पर चिर जाती है वो कहिती है गौड ऐसा कैसे कर सकता है जो murder था उसने मेरे बेटे को मारा था और गौड उसे कैसे फर्गिव कर सकता है पहले मुझे उसे फर्गिव करना था फिर गौड उसे फर्गिव कर सकता था मेरे बेटे को मार कर वो इतना fistful कैसे रह सकता है उन पर चिरती है और रोने लग जाती है नेक सिन में हम दिखता है कि शीने एक picture की store में जाती है वहाँ से एक movie चोरी कर लेती है कुछ गलत करना कैसा होता है यह उसे fill कर कर देखना होता है यह पकड़ी जाती है यहाँ की store owner उसके पीछे भागती है तब वे अपने bag नहीं देती वो एक movie उसे वापस नहीं करती एक ground पर एक stage होता है वहाँ बहुत सारे लोग prayer कर रहे होते वहाँ का जो speaker होता है यह भी pray कर रहे होता है शीने फिर जाती है audio system को निकाल लेती है वहाँ से चली जाती है रात में शीने को लगता है कि उसे फिर से किर्णापर का call आया है वह किम को call करती है किम कहता है यह तुम्हें imagine कर रही होगी शीने मान नहीं रहे होती है तो किम बोलता है कि है पुलिस को inform कर दूँगा किम उसे dinner के लिए invite करता है वह कहता है तुम stress में हो और हमें dinner करना चाहिए हम दोनों को मिलना चाहिए कल रात के लिए अब इनकी date होती है जब दुसरे दिन रात आती है तब किम का जो friend आता है उसका है restaurant होता है वो बहुत सारी अच्छे चीज़े बनवाने के लिए बोलता है और अपने friend के पास kitchen में जाकर उसे सब इंस्टरक करता है वो आज बहुत ही खोश होता है शीने फिर हमें दिखती है कि वो medical store में आती है जो medical वाली थी उसका husband यहा है उसके पास आकर वो कहती है कि मेरी जो body है यह मुझे जरा अलग लग लग रही है उसे advice के जरूरत है ऐसा उसे बोलती है उसे रिजानी की यह कोशिश करती है इससे फिर वो बोलती है कि मुझे लॉंग ड्राइव पर लेकर चलो एक जगा और उसे लेकर जाती है उसे intimate होने की कोशिश करती है यह आदमी भी बहुना में बहने लग जाता है पर उसे fit god की आता थी है यह सब गलत है ऐसा उसे लगता है उसे फिर से घर चोड़ देता है रात में एक कीम के पास आती है यह जो उनका डिनर था यह उसने skip कर चुकी है तो घर पर उसके पास आकर उसे कहती है यह तुम्हें हमेशा लगता होगा कि हम दोनों intimate हो जाए आज हम यह कर सकते है कीम को पता होता है कि यह बहुत ही दुखी है इसलिए यह सब कह रही है उसे कहता है कि अपने आप को तुम समालो सीने उस पर चीट जाती है वह वहाँ से चली जाती है घर जाते वक्त और एक prayer meeting उसे दिखती है वह एक पत्थर लेती है और उनके काचपर मारती है और फिर वहाँ से चली जाती है रात में वह बहुत ही अकिली होती है उपर देखती है और गौड को बोलती है क्या तुम सब कुछ देख सकते हो वह फिर एक चाकु लेती है और अपनी नस काट देती है उसे फिर बच्टावाता है और स्ट्रीट में जाकर लोगों से हैल मांगती है नेक सिन में हमें दिखता है कि शिने का ब्रदर सिटे में आ चुका है उसे लेने के लिए किम ही आया हुआ होता है शिने का ब्रदर किम से पुछता है कि मिरियां कैसा गाव है किम हसने लगता है किम कहता है तुम्हारी सिस्टर ने भी मुझे पहली बार जब आई थी यही सवाल पोचाता वो कहता है कि सेम लोग है सब कुछ यहां सेम ही है यह दोनों फिर होस्पिटल में आ जाते है शिने का प्रदर शिने से मिलता है शिने को उसने देख लिया है तो वो फिर से उसे स्टेशन शोट देते है और वो जाने लग जाता है जब दोनों अकेले होते है तो शिने किम को बोलती है कि मुझे हेर कट करना है किम उसे अगच्छे से पार्लर पर लेकर आता है इस पार्लर में शीने दिखती है कि टीचर की जो बेटी है वही यहाँ काम कर रही है वो उसे पुष्टाच करती है उसे पुष्टे है तुम यहाँ क्या कर रही हो तुमारे स्कूल का क्या हुआ टीचर की बेटी बोलती है कि मैंने स्कूल छोड़ दी है मैं ज़रा ट्रबल में आ चुकी थी और वापस आने के बाद उसने स्कूल भी क्वीट कर दिया है शी ने टीचर की बेटी से हेरिकट नहीं ले पाती वहाँ से बाहर निकल जाती है वो किम पर चिट जाती है किम को बोलती है कि तुम यही मुझे क्यों लेकर आए किम को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं होता शीने आगे चलती है तो स्टोर ओर्नर के पास आती है यह स्टोर ओर्नर उसे कहती है कि जैसे तुने मुझे बताया था कि मुझे interior design बदलनी चाहिए इसा ही मैंने किया है और इससे मेरे बहुत अच्छे से sales अब आ रहे है शीने कहती कि मुझे ये सुनकर बहुत ही खुश हुई शीने का अधूरा haircut देखकर ये store और उसे उसके बारे में बुच दिया शीने कहती कि मुझे मेरा haircut अच्छा नहीं लगा इसलिए मैं उटकर चली आई हूँ ये store और शीने इस तर बहुत ही हसने लग जाते है किम बिचारा शीने के बीचे बीचे उसके घर पर भी आ जाता है शीने बाहर आती है उसने एक mirror लाया होता है वो देखकर अपने खुद के hair वो काटने लग जाती है किम जब ये देखता है तो हसता है उसे help करने के लिए mirror उठाता है ये हमें hair काटती है और ये movie हैंड हो जाती है ये जो scene है ये movie का सबसे important scene है ये जो mirror है ये scene का self reflection represent करता है अपने आपको देखकर वो बेटर होना चाती है बालो काट रही है ये एक statement है कि वो अच्छा आप होना चाती है किम हमेशा उसके साथ होता है वो जब नहीं भी चाती तब किम उसके साथ ही होता है उसे बहुत ही प्यार करता है और हर कदम में उसके साथ वो चलने वाला है किम की जब गलती भी नहीं होती है तो अपनी गलती एक्सेप कर लेता है और शिने को हमेशा सपोर्ट करता है यह जो mirror है यह किम नहीं hold किया है हमेशा उसका साथ वो अब यहाँ देने वाला है हमें यहाँ मालूम है शीने का जो दर्द है जो पेन मैसुस कर रही है यह temporary नहीं है यह जो दर्द है वो हमेशा मैसुस करेगी पर थोड़ा थोड़ा हर दिन यह कम होता जाएगा जो पेन होता है यह आसनी से नहीं जा सकता पर यह एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस में अब वो लग चुकी है उसने आफ फ्रेंड सेगरा बना लिये है पिछले सीन में हमने देखा था कि शौप ओनर से वो बात करती और यह हस रहे है उसे सपोर्ट करनी के लिए उसके फ्रेंड से किम भी हमेशा उसका साथ देने वाला है इस मुवे में इंटर्प्रिटेशन के लिए भी हमें एक स्पेस दिया गया है जो टीचर था वो भी बहुत ही काम लगा था वो किसी को मार सकता है यह हमें कभी भी नहीं लगा था इसके अधर हैंड में टीचर की जो बेटी थी वो वायलन्ड थी वो ट्रबल में आ गय थी इसवाजहे से उसे जेल में भी जाना पड़ा था इससे हम इंडर प्रेट कर सकते हैं या एक्जुल में जो मर्डर था वो टीचर की बेटी नहीं किया था टीचर एक अच्छा पैरंट था इसी वज़े से अपने बेटी की जगाँ पर वो जेल में चला गया पर यह मुवी कल्प्रिट कौन था इस वर फोकस नहीं करती तो ऐसे आप शीने के बारे में है आपको कितनी भी तकलिफ हो आपको कितना भी पहन हो रहा हो फिर भी आप इससे रिकवर कर सकते हो अपनी लाइफ लेना ये एक उप्चन नहीं है जिससे आप प्यार करते थे उसके मेमरीज के साथ आप रह सकते हो लास्ट इन में हमें दिखता है किसीने और उसका सन जहां खेलते थे वह यह आकर वो अपने बाल काट रही है उसके बेटे के मेमरीज में हो रहने वाली है यह हमें यहाँ दिखता है बहुत ही पैनफुल ये मूवी थी